CSK ने IPL 2024 का आगास शानदार जीत के साथ किया टीम के नए नवेले कप्तान रितूराज गैकवाल ने कप्तान के रूप में अपना पहला IPL मैच जीत कर ये साबित कर दिया है इस CSK ने उन्हें कप्तान बना कर कोई गलती नहीं की है RCB को 6 विकेट से हराते ही रितूराज गैकवाल के खुशी का ठिकाना ना रहा मैच के बाद उन्होंने इस जीत का एक बड़ा रास खुलते हुए MS धोनी का नाम लिया सबसे पहले तो उन्होंने RCB के बल्लेबाजू की तारीफ की खास कर जिस तरह से उन्होंने देथ ओवर्स में बल्लेबाजी की उसके बाद रितूराज ने बताया कि मैक्सवेल और फाफ डू प्लेसी का विकेट टर्निंग पॉइंट साबित हुआ जिस तरह से हमारे गिनबाजों ने कुछ ही मिन्टो के अंदर लगातार तीन विकेट चटका दिये वो मैच का रियल टर्निंग पॉइंट था कैप्टेंसी पर सवाल पूछे जाने पर रितूराज ने MS धोनी का नाम लिया बगार कोई additional pressure के मैंने कैप्टेंसी को enjoy किया मुझे ऐसी situation handle करने का experience है तो मैंने कोई pressure नहीं फिल किया और धोनी भाई तो है ही मुझे guide करने के लिए कप्तान के रूप में रितूराज का एकवाड को 10 में से कितने number मिलने चाहिए कॉमेंट में बताएं